थाना कोदवाली में राजा सराफ ने लिखे तर्शिकायत की वह नुनहाई सराफा में राजा ज्वलर्स नाम से सोने की जेवरों को थोगवा फुटकवे पार करता है। नांग 22 मार्च 24 को सेंगई कॉलोनी दिख्षित पुरा निवासी कारिगर मेगनाद पातुरा को अनफिश सोने की जेवर 507 ग्राम 800 मिली ग्राम कुल वजन फिनिश करते हुए दुकान में उपस्तित शेक सराफ एवं हितेश ओस्वाल के सामने दिये थे जेवरों को अनुमान को कहा तो मेगनाद पातुरा हर बार यह बोलता रहा कि वो अपने गाव कलकता में हैं जेवर जिबलपू सराफ इस सित मेगनाद चलाई पुलस किंद्र की तिजोरी में रखें वच्छा भी मेरे पास है मैं वापसा कर जेवर फमर में जमा कर दूंगा विकत कई दिनों से हम लोग फोन लगा रहे थे दिनाग तीन महीँ 124 को गाउं से वापसा गार में गनाद ने दूकान खुली और फमर पर आकर बोला कि तिजोरी में आपके जेवर नहीं है मैं आपके जेवर नहीं दे पाऊंगा हमारे दी जेवरों को वापस करने में मेगनाथ हिला हवावली करना लगा और लगता है कि मेगनाथ ने हमारे जेवरों का बेमानी पूरवक स्वेम के लाव में उप्योग कर लिया है इसलिए मेगनाद जेवर वापस नहीं कर रहा है बार-बार जेवरों को मांगने पर मेगनाद कहता है कि जो करना है कर लो मेरे पास कोई जेवर नहीं है पांसो साथ ग्राम आठ सो मिली ग्राम के अन्फिनिश्ड सोने के जेवर कीमती करीवन 32,50,000 रुपे को बेइमानी पूर्वक स्वेम के लाप के लिए रखना अत्वा उपयोग कर लेना और उक्तिसाओने के जेवर बारवा वापस मागने पर मेगनाद पातुरा द्वारा नहीं लोटाना पाई जोने पर आरुपी मेगनाद पातुरा के विरुद धारा 406 भादवी का अपराद पंजिवत कर आरुपी की तलाश जारी है इसको जो है अपने तीजोरी में रखना पातुरा के जो है प्रोप्राइटर्स राजा जोलर्स वालों ने कावेदन प्रसुत किया था कि 22 मार्श को इन्हों ने अपना जो कारीगर है मेगनाद पात्रा इसको 560 ग्राम बे करीब अन्फिनिश्डी जो सोना था उसको पर पर बाहा से चला गया गाव और यह मही में वापस आया कि इनके द्वारा बोला गया कि जो अन्ने सोना फ़र्णिश कर्श के देने को बोला था वो तुमने अभी तक दिया लिए बहाने बाजी करने लगा कि मेरा सोना में है चला गया करी गुन गया यह लगवग 32 लाग की कीमत का सोना है तो आवेदर प्रसुत करने पर अमानत में ख्यानत चाहरा 406 कम अमना कायम किया गया है अरूपी को सिग्र पकड़ लेंगे